नमस्कार खबर मध्यप्रदेश देख रहे हैं आप और मैं हूँ आपके साब सोनम स्वागत है आपका अमारी खास पेशकश में जहां आज हम बात करने जा रहे हैं एक बार फिर मानव स्वास्थ से जुड़ी एक एहम जानकारी पर जिहां मूंखवली मूंखवली को तो आप सभी जानते ही होंगे आज हम बात करेंगे मूंखवली का दिल के रोगों से क्या कनेक्शन है क्यों लाबदायक है एक मूंखवली क्या कनेक्शन है इसका दिल के रोगों से आज हम करेंगे इसी विशय पर विस्तरित चर्चा आपको बता दें कि एशियाई लोगों में मुंफली दिल की बिमारियों का खत्रा घटाती है हफते में तकरीबन पाँच दिन बिना नमक वाली मुंफली खाने से दिल के बिमार लोगों का रिस्क बहुत कम हो जाता है यानि कि दिल की बिमारियों का रिस्क कम हो जाता है यानि कि मुमफली खाने वाले एशियाई लोगों में दिल की बिमारियों का खत्रा कम रहता है ये दावा जापान की उसाका यूनिवर्सिती के शूत करताओं ने अपनी हालिया रिसर्च में किया है रिसर्च कहती है जापान में रहने वाले जन इशियाई महिला और पुरुषों ने रोजाना और सतन चार और पांच मुमफली खाई उनमें स्कैमिक, स्ट्रोक और दिल की बिमारियों का खत्रा कम हो गया है स्ट्रोक जर्नल में पब्लिश रिसर्च के मुदाबिक जो लोग मुमफली खाते हैं उनमें ऐसी बिमारियों के मामली कितने सामने आते हैं ऐसे मौनिटर किया गया जोद करता सतोयो केहारा कहती है कि पहली बार इशियाई लोगों में ये देखा गया कि जो ज्यादा मुमफली खाते हैं उनमें स्कैमिक, स्ट्रोक का खत्रा घटता है हमारी रिसर्च बताती है कि मुमफली को डाइट में शामिल करना फाइदिमन्द रहता है आईएब जानते हैं कि कैसे हुई इसकी रिसर्च लोग कितने समय में कितनी मुमफली खाते हैं जिससे दिल की विमारियों का खत्रा घट सके ये पता लगाने के लिए दो चरणों में रिसर्च की गई पहली रिसर्च 1995 में और दूसरी रिसर्च 1998 से 1999 के पीच हुई थी रिसर्च में तकरीबन 74,000 इशियाई महिला और पुरुशों को शामिल किया गया इनकी आउसता नुम्र 45 से 74 साल थी रिसर्च में शामिल लोगों से सवाल जवाब के ज़रिये ये पूछा गया कि उन्होंने रोजाना या हफते में कितनी मुम्फली खाई थी इन लोगों की अगले 15 साल तक मॉनिटरिंग की गई अब हम आपको बताते हैं कि मुम्फली कैसे खानी चाहिए तो इसका उत्तर है कि मुम्फली बिना नमक के खाए शोदकरता कहते हैं एशियाई देशों में मुम्फली और नट्स खाने की आदत बहुत कम होती है लिगने से रोजमर्रा की जिन्दगी में शामिल करने पर खत्रा घट जाता है American Heart Association का कहना है कि हफदे में पांच बार दो टेबल स्पून मुम्फली बिना नमक के साथ खानी ही चाहिए आखिर क्यों मुम्फली इतना ज्यादा फाइदा पहुँचाती है सतोयो कहती है कि मुम्फली में ऐसे कई चीज़े हैं जो सीधे तोर पर हाट के लिए फाइदिमत है जैसे Mono Unsaturated Fatty Acids, Poly Unsaturated Fatty Acids और Minerals, Vitamins और Fiber मतलब इतने सारे गुण मुम्फली में पाय जाते हैं यह High Blood Pressure और Bad Cholesterol को भी कंट्रोल करती है इसके साथ ही सूचन को भी घटाने का काम मुम्फली करती है इस तरहे दिल की कई बिमारियों का खत्रा मुम्फली खाने से घट जाता है जी हाँ तो इस तरीके से आज हमने जाना मुम्फली और दिल के रोगों का क्या connection है आप सभी तक हमारा इस जानकारी को पहुचाने का मकसद सिर्फ इतना है कि आप सभी जागरूप रहें, त्वस्त रहें और सुरक्षित रहें तो हमारी खास पेशकश में आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे एक नई कहानी, एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए देखते रहें खबर मंदप्रदेश, बहुत बहुत धन्यवाद